नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएँगे करेले का अचार। करेले का अचार खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। कई लोगों को ये भ्रम रहता है कि करेले का अचार तो कड़वा बनता है। मेरे द्वारा बताए गए तरीके से अगर आप करेले का अचार बनाएँगे तो आपका अचार कभी भी कड़वा नहीं बनेगा और सालों साल आप इसे रख सकते हैं बनाकर। ना फ्रिज में रखने की झंझट, ना ही कोई और ज़्यादा इसको सेफ रखने की झंझट। जैसे मैं बताऊँगी इस अचार को बनाना और रखना, वैसे ही आपने बनाना है अचार और वैसे ही रखना है। तो चलिए बनाते हैं आज का अचार। अचार देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में, देखकर ही मुँह में पानी आ रहा है। आप एक रोटी की जगह चार रोटी खाएँगे यदि आप इस तरह से अचार बनाएँगे और खाएँगे। किसी भी सब्जी के साथ आप ले सकते हैं इस अचार को। बाय चांस कभी सब्जी ना बनी हो हमारे घर में, तब भी आप इस अचार को खा सकते हैं रोटी के साथ। दोस्तों, बच्चों को भी ये अचार बहुत पसंद आएगा क्योंकि कड़वाहट तो इसमें बिल्कुल भी नहीं रहेगी। तो चलिए बना लेते हैं आज का अचार। दोस्तों, करेले का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं आधा किलो करेले। ताज़े करेले आप ले लीजिए क्योंकि ताज़े करेले का जो हम अचार बनाते हैं, ये सब्जी बनाते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट भी लगती है और बनाने में भी बहुत मज़ा आता है। तो मैंने ये लिए हैं आधा किलो करेले, ताज़े हैं और इन्हें आपने धो लेना है अच्छे से और इनको मैं इस तरीके से काटूँगी। आगे और पीछे दोनों साइड से आप इन्हें काट लीजिए। और दोस्तों ध्यान रहे कि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। आपने धोकर थोड़ी देर इसको सूखने के लिए रख देना है और फिर इसको कपड़े से भी पोंछना है। एक बूंद भी पानी की इसमें नहीं रहनी चाहिए। तो इस तरीके से मैंने करेले को आगे और पीछे दोनों साइड से काट लिया है। और अगर थोड़ा सा इस तरीके से मिल जाता है कोई करेला थोड़ा सा, तो उसे यहाँ से छील दीजिए। और अगर साफ है करेले, सही है, तब आपको छीलने की भी ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से मैं इनको काट रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, बीच में से एक पीस कर लेते हैं। ये निकला मेरा थोड़ा सा लाल बीजों वाला करेला, तो मैं इन बीजों को निकाल देती हूँ। अगर आपके बीज बिल्कुल कच्चे हैं करेले में तो आप बीजों के साथ ही बनाएँ इस करेले के अचार को। तो मैं इस तरीके के करेले में से सारे बीज बाहर निकाल दूँगी क्योंकि ये बीज बहुत ही परेशान करते हैं, बाद में आगे आ जाते हैं रोटी में, जब भी हम खाना खाते हैं आगे आ जाते हैं तो बहुत ही परेशान करते हैं। इन बीजों को निकाल देते हैं, अंदर से सारा निकाल दें, इस तरीके से साफ कर लें और इसके पीसेस कट कर लें। आपने जितने बड़े पीसेस करने हैं इसके अपने हिसाब से कर सकते हैं, छोटे बड़े जैसे भी। इस तरीके से मैं कर रही हूँ इसके पीसेस। मैं सारे करेलों के दोस्तों इसी तरीके से पीसेस कर लूँगी। जो मुझे ऊपर से थोड़ा सा ख़राब लगे तो मैं इसको काट दूँगी, छील दूँगी इसको और अगर साफ़ लगे तो उसे ऐसे ही सीधे काट लीजिए। और जिन करेलों के बीज आपको पके हुए लगे तो वो बीज निकाल दें और कच्चे करेले ही आपने लेने हैं या फिर अंदर से बीज निकाल कर उन करेलों का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से काट लीजिए, जैसे भी पीस आपने करने हैं। गोल आकार में भी कर सकते हैं इनको या फिर लंबे आकार में भी कर सकते हैं। लेकिन अगर हम लंबे आकार में इनको काटेंगे तो अचार का मज़ा आएगा देखने में भी और खाने में भी। तो इस तरीके से मैंने सारे करेले काट लिए हैं। इनमें पानी बिल्कुल भी नहीं है, ना मैंने ये धोने हैं दोबारा से, क्योंकि मैंने पहले ही इसको अच्छे से धोकर लिया है। तो इस तरीके से अब हम क्या करेंगे, इसमें हमने डालना है नमक। चार से पाँच चम्मच आप इसमें नमक ले लीजिए। ये नमक दोस्तों आपके अचार को बचाएगा और इसके कड़वेपन को भी दूर करेगा। तो मैंने ये ले लिया है नमक और डाल दिया है और इसको इस तरीके से मिला लें, चम्मच से मिला लें, हाथ से मिला लें या इसको ऐसे ऊपर नीचे कर सकते हैं, तब नमक आपका ठीक से मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपने नमक तो मिला लिया है। अब अगला स्टेप करते हैं। इसको दोस्तों आपने रखना भी है, या तो पूरी रात के लिए रख दें, रात को आप ये तैयारी करके रख लें और सुबह आप अचार बना लें, या फिर सुबह आप ये तैयारी कर लें, शाम को आप अचार बना लें। कम से कम पाँच से छः घंटे आपने ये ज़रूर रखने हैं इस तरीके से। इस तरह से क्या होगा, जो करेलों की कड़वाहट है वो सारी ख़त्म हो जाएगी, बिल्कुल भी कड़वाहट नहीं रहेगी। तो इस तरीके से देखिए मैंने ये तैयारी करी है रात को और मैं सुबह इसको देखूंगी। तो ये देखिए दोस्तों, मेरे जो करेले हैं पूरी तरह से नमक ने कड़वाहट इनकी दूर कर दी है। ये देखिए कितना पानी हो गया है नीचे। अब आप सोचेंगे कि हमने ये पानी अलग करना है, तो नहीं दोस्तों, इस पानी को बिल्कुल भी अलग नहीं करेंगे, बिल्कुल भी निकालेंगे नहीं इस पानी को, क्योंकि जो ये नमक वाला पानी है यही आपके करेलों को ज़्यादा दिन तक सेफ रखेगा। साल भर आप इसे रख सकते हैं इस अचार को इस तरह से बनाकर। ये पानी आपने नहीं फेंकना है, बल्कि इसी में यूज करना है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। दोस्तों अचार बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर लूँगी राई। राई आपने दो चम्मच लेनी है। इस तरह की राई आपने लेनी है, बारीक वाली, मोटे वाली आपने नहीं लेनी है राई। इसे भी राई बोलते हैं, ये दोनों ही राई होती हैं, मस्टर्ड सीड्स बोलते हैं। तो इस तरह से हमने राई लेनी है, इस तरीके की बारीक वाली। इसको हमने रोस्ट करना है। सिम गैस आप रखें, सिम टू मीडियम रख सकते हैं आप गैस। इस पे आपने रोस्ट करना है इसको। बिल्कुल कम टाइम में ये रोस्ट हो जाएगी, ज़्यादा आपने नहीं भूनना है, नहीं तो ये काली सी पड़ने लगेगी। अब दोस्तों मेरी ये रोस्ट हो चुकी है, इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में, इसे ठंडा कर लेते हैं। दोस्तों अब हम लेंगे पैन में दूसरे मसाले। दूसरे मसालों में हम क्या लेंगे दोस्तों, ये मैंने लिया है जीरा तकरीबन एक बड़ा चम्मच, और यहाँ दो चम्मच मैं सौंफ ले रही हूँ मोटे वाली। आपने बारीक वाली सौंफ नहीं लेनी है, मोटे वाली सौंफ लेनी है, क्योंकि अचार में हम मोटे वाली सौंफ का ही यूज़ करते हैं। ये मैंने 20 से 25 काली मिर्च ली है। काली मिर्च दोस्तों आपके अचार को बहुत ही टेस्टी बना देगी। और मैं यहाँ पर लूँगी साबुत धनिया दो बड़े चम्मच। आपने इस तरीके से इन मसालों को लेना है।
और इन्हें रोस्ट करना है। मीडियम फ्लेम पर ही आप इन्हें रोस्ट करें, ज़्यादा फ्लेम ना करें क्योंकि ज़्यादा फ्लेम पर ये जले से हो जाएंगे तो उनकी खुशबू अच्छी नहीं आएगी। तो इस तरीके से आपने ये रोस्ट कर लेने हैं। ये मेरे रोस्ट हो चुके हैं, इसे भी हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने ये निकाल लिए हैं। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, उसी पैन में हम साफ करके इस पैन को दोबारा से इसी पैन में हम चार से पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल लेंगे और इसे गरम कर लेंगे क्योंकि इसको भी हमने अचार में डालना है। जब ये गरम हो जाए आपका सरसों का तेल, इसमें दोस्तों एक टीस्पून आपने हींग डालना है और डालना है इसमें बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का, क्योंकि इससे आपका जो अचार बनेगा ना वो देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। इससे क्या होगा, आपका कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा अचार का। इसको गरम करना है और गरम करके दोस्तों आपने गैस को बंद कर देना है और इसे ठंडा होने के लिए रख दें। तब तक हम अपने अचार की तैयारी कर लेते हैं बनाने की, क्योंकि इसकी ज़रूरत हमें लास्ट में पड़ेगी। अब चलते हैं अपने अचार के पास। अब आपने इस राई को पीस लेना है, महीन सा पाउडर बनाना है, बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेना है आपने इस तरीके से। ये मैंने बना लिया है। अब जो दूसरे मसाले थे ये हमने रोस्ट करे थे, ये आपने पीस लेने हैं, दरदरे आपने ये कूटने हैं, ज़्यादा महीन पाउडर नहीं बनाना है। इसीलिए तो मैंने राई को अलग पीसा है और इसको मैं अलग पीसूंगी। तो ये मेरा पिस चुका है, दरदरा सा पाउडर बन चुका है। ये भी हम इसमें मिक्स कर लेते हैं। अब इसी मसाले में हम डालेंगे एक चम्मच कलौंजी। कलौंजी तो दोस्तों एक ऐसा मसाला है जो बहुत ही टेस्टी बना देता है अचार को और हमारे लिए फ़ायदेमंद भी है हमारी बॉडी के लिए। तो आप इस कलौंजी को ना भूलें, कलौंजी आपने ज़रूर डालनी है। बस आपने ये ध्यान रखना है कि इसमें मेथी आपने नहीं डालनी है, क्योंकि मेथी भी कड़वाहट लिए हुए होती है तो वो इस अचार को कड़वा बना देगी, तो मेथी आपने नहीं लेनी है, इस बात का आपने ध्यान रखना है। अब लेंगे दोस्तों चार से पाँच मैं नींबू ले रही हूँ इस तरीके से। अगर आपके पास बड़े नींबू हैं तो आपके दो नींबू बहुत होंगे। तो इस तरीके से मैं इनका निकाल लूँगी रस। दोस्तों आपने इस बात का भी ध्यान रखना है, नींबू को आपने धोकर अच्छे से कपड़े से पोंछ कर ही लेना है, क्योंकि एक बूंद भी पानी नहीं जानी चाहिए आपके करेलों में। ये मैंने रस निकाल लिया है चार से पाँच नींबू का और मैं इसमें डाल लेती हूँ। बीज नहीं होने चाहिए इसमें नींबू के। तो इस तरीके से मैंने नींबू का रस भी इसमें डाल दिया है। अब क्या डालेंगे दोस्तों इसमें और मसाले। अब मैं एक चम्मच बड़े वाला हल्दी ले रही हूँ, वो भी इसमें डाल लीजिए। आधा चम्मच मैं लूँगी लाल मिर्च पाउडर का, एक चम्मच लूँगी मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का। इससे तीखापन नहीं आता है, बस कलर आता है, तो कलर के लिए मैं इस मिर्च को ले रही हूँ। अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा काला नमक। काला नमक जो है वो बहुत ही टेस्टी लगता है अचार में। किसी भी चीज़ में आप काला नमक डाल दें उसका टेस्ट दुगना हो जाता है। तो अब इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद दोस्तों जो हमने अभी मसाले पीसे थे वो इसमें डाल लीजिए, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब आपने इसमें क्या डालना है, एक वो चीज़ डालनी है जिससे आपका जो अचार है वो कभी भी कड़वा नहीं बनेगा। किसी भी शर्त पे आपका जो करेले का अचार है वो कड़वा नहीं होगा। ये है दोस्तों, कोई मसाला नहीं है, ये है गुड़। गुड़ को मैंने इस तरह से ग्रेट कर लिया है। ये दो चम्मच है, दो चम्मच आपने गुड़ डालना है इस तरीके से और इसको मिक्स कर देते हैं। इससे आपके जो करेले हैं वो ख़राब भी नहीं होंगे और आपके जो करेले हैं वो कड़वे भी नहीं बनेंगे। करेले का अचार बिल्कुल अच्छा टेस्टी बनेगा। तो इस तरीके से आपने सारी चीज़ें मिक्स करनी है। अब हम लेंगे जो हमने तेल गरम किया था ना, अब ये ठंडा हो चुका है। देखिए अब मैं इसको डाल रही हूँ। डालकर दोस्तों आपके करेलों में शाइन ही दूसरी आ जाएगी। शाइन इतनी आएगी कि आपका अभी खाने का मन करेगा। ये बना नहीं लेकिन आपका खाने का भी मन करेगा इसको देखकर। ये देखिए दोस्तों कितना सुंदर कलर आया है अचार का। तो आप भी इस तरीके से अचार अपने घर में बनाएं। जी हाँ दोस्तों, इस तरीके से ही आप बनाएं तो आपके करेले का अचार कभी भी कड़वा नहीं बनेगा, ना ही आपका करेले का अचार ख़राब होगा। और दोस्तों इसको रखने का टिप्स मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि ये मेरा बन चुका है अब अचार। अब आपने क्या करना है, एक लेना है कांच का जार, क्योंकि कांच के जार में जो हमारे अचार होते हैं ना वो सेफ रहते हैं। कांच के जार को आप बिल्कुल गर्म पानी से धोकर इसको साफ कर लेना है, या तो धूप में सुखा ले या फिर कपड़े से आपने इसको बिल्कुल साफ कर लेना है। पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए इसमें। इसके ढक्कन को भी आपने अच्छे से साफ कर लेना है, तो उसमें ही आपने इसको डालना है। ये देखिए दोस्तों, मैं इसमें जार में डाल रही हूँ। इस तरीके से देखने में बहुत ही सुंदर अचार लग रहा है। और इसको इसमें डाल करना जार में, आप चाहे तो इसको धूप लगा सकते हैं। अगर आप धूप नहीं लगाएंगे तब भी आपका ये अचार बिल्कुल सुरक्षित रहेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आपने बस क्या करना है, तीन से चार दिन इसको हिलाते रहना है। बीच बीच में दिन में एक दो बार इसको हिलाते रहें ताकि हमारा अचार ऊपर से नीचे तक पूरी तरह से अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाए। तो इस तरीके से आपने अचार बना लेना है। कांच के बर्तन में आपने रखना है। यदि आपके पास कांच का कोई जार नहीं है तो आप प्लास्टिक के जार में भी रख सकते हैं, लेकिन बस ध्यान ये रखना है कि इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। पानी से आपका अचार खराब होगा। और जब भी आप अचार को निकालें तो आपने देखना है चम्मच कोई गीला नहीं होना चाहिए और ना ही इसमें आटे के हाथ लगाने हैं। ज़्यादातर औरतें ऐसी होती हैं जो खाना बनाती रहती हैं, जैसे रोटी बनाई, आटे के हाथ हैं और उन्हीं हाथों से अचार वगैरह ले लेती हैं, तो वो काम आपने नहीं करना है। आटे से बचाना है इसको और दूसरा पानी से इसको बचाना है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे ना तो आपका अचार गारंटी से कहती हूँ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और ना ही ये कड़वा बनेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी अपने घर में अचार बनाएं और अपने बच्चों को खिलाएं, घर के लोगों को खिलाएं। आप हर बार इसी तरीके से बनाएंगे और खाएंगे। तो दोस्तों आपको हमारा ये अचार कैसा लगा, कैसी हमारी आपको वीडियो लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं ऐसी ऐसी recipe के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।